तो Kartik Aaryan की फिल्म फ्रेडी 2 दिसंबर को रिलीज होने वाली है। तो क्या आपने अभी तक हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन लिया या नहीं, या फिर टेलीग्राम के भरोसे ही बैठे हो? तो फ्रेडी फिल्म की हाइप Kartik Aaryan की बाकी सभी फिल्मों से काफी ज्यादा है, जबकि इस फिल्म का अभी तक कोई प्रॉपर ट्रेलर भी रिलीज नहीं किया गया है। एंड इसका भी एक रीजन है जो कि आपको पता चलेगा आगे इस वीडियो में। बल्कि सिर्फ दो छोटे छोटे भाइयों के बड़े भैया, सॉरी सलमान भाई का गाना याद आ गया, तो इसके सिर्फ दो छोटे छोटे टीजर अभी तक रिलीज किए गए हैं। तो इसके दोनों टीजर एंड सॉन्ग्स पर अच्छे खासे व्यूज है। इसमें Kartik Aaryan एक डेंटिस्ट के कैरेक्टर में है जिनका नाम है फ्रेडी जिनवाला, जो कि मेरी तरह इंट्रोवर्ट है, जो कि दिन में तो अपना नॉर्मल काम यानी कि दांतों की डेंटिंग पेंटिंग करते हैं, लेकिन रात को ये लोगों का मर्डर करते हैं, यानी कि ये एक सीरियल किलर है। अब Kartik Aaryan ने फ्रेडी के प्रमोशन के दौरान एक इंटरव्यू में कहा है कि वो फिल्मों में नेगेटिव कैरेक्टर को पसंद करते हैं एंड डर एंड बाजीगर उनकी फेवरेट फिल्मों में से एक है। अब बाजीगर शाहरुख खान की उन फिल्मों में से एक है जिसने उनकी एक्टिंग करियर को बूस्ट किया। तो भूल भुलैया टू के सुपरहिट होने से Kartik Aaryan की तो निकल पड़ी है, लेकिन अगर ये फिल्म भी अच्छी चली गई तो उन्हें सुपरस्टार बनने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन ऐसा है कि आजकल बॉलीवुड में ओरिजिनल फिल्में बहुत कम बनती है, हर वीक किसी न किसी Remake मूवी का टीजर या ट्रेलर रिलीज होता ही है। जैसे कि अभी तापसी पन्नू की फिल्म ब्लर का टीजर रिलीज हुआ है एंड ये भी एक Remake है स्पेनिश फिल्म जूलियाज आइज का। यहाँ तक कि Kartik Aaryan की अगली फिल्म शहजादा भी Remake ही है अल्लू अर्जुन की फिल्म अला वैकुंठपुरमुलु का। तो क्या ये फ्रेडी फिल्म भी Remake है या ओरिजिनल? तो ऐसा है कि इसके Remake होने की बात अभी तक कही नहीं गई है। लेकिन हॉलीवुड की एक फिल्म है the dentist जो कि आई थी 1996 में, एंड सूत्रों से ऐसा पता चला है कि ये फ्रेडी फिल्म इंस्पायर होने वाली इसी फिल्म the dentist से। तो the dentist movie में होता यह है कि इसका जो मेन कैरेक्टर है डॉक्टर एलन फिनस्टोन, वो एक डेंटिस्ट रहता है, उसकी एक वाइफ रहती है उससे बहुत प्यार करते रहता है एंड उसकी जिंदगी इसी तरह मस्त चल रही होती है। लेकिन अचानक उसे एक दिन पता चलता है कि उसकी वाइफ उसके साथ चीट कर रही है एंड उसका किसी के साथ अफेयर चल रहा है एंड ये जानकर वो अपनी वाइफ के आशिक का मर्डर कर देता है। एंड अभी तक जितना सा भी फ्रेडी का टीजर रिलीज हुआ है उसे हमें ये पता है कि Kartik Aaryan की शादी अलाया एफ से होती है। And Kartik Aaryan versus Freddy वाले वीडियो में फ्रेडी बोलता है कि वो प्यार के लिए कुछ भी कर सकता है। तो आप खुद सोचो कि जब उसकी शादी हो गई है तो वो प्यार के लिए क्या ही करेगा। एंड इसमें Kartik Aaryan एक किलर है, तो ऐसा तो है नहीं कि वो अचानक से एक दिन उठेंगे या लोगों का मर्डर करना चालू कर देंगे, बल्कि मर्डर करने के पीछे कोई ना कोई प्रॉपर रीजन दिया जाएगा एंड वो रीजन हो सकता है उसकी वाइफ के अफेयर के बारे में पता चलना, जैसा कि the dentist movie में हुआ था। एंड ये अफेयर वाली बात इस मूवी का सबसे बड़ा ट्विस्ट होगा। एंड अगर इस मूवी का कोई प्रॉपर ट्रेलर रिलीज किया जाता तो वो ट्विस्ट लोगों को पता चल सकता था एंड साथ ही साथ लोगों को ये भी पता चल जाता कि ये Remake है। एंड इसीलिए इसके मेकर ने अभी तक कोई प्रॉपर ट्रेलर रिलीज नहीं किया है। तो मैंने अभी तक जितनी भी बातें बोली है वो गलत भी हो सकती है एंड सही भी, एंड ये तो हमें 2 दिसंबर को ही पता चलेगा। एंड अगर मेरी बात गलत हुई तो एक तरह से सही ही है, क्योंकि कोई तो ओरिजिनल मूवी बनाने का ट्राई कर रहा है। तो वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe.